Hello बच्चों, welcome to balaji vidyapeeth. आज हम haloalkanes और haloarenes का लेक्चर नंबर सिक्स देखते हैं क्या है, ठीक है। एडिशन रिएक्शन ऑफ एल्कीन्स, ठीक है, एडिशन रिएक्शन ऑफ एल्कीन्स। इसे पहले ध्यान से समझेंगे क्योंकि ये पूरे चैप्टर में है, बहुत काम आने वाला है, ठीक है। मेरे पास एल्कीन है, ये कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड एल्कीन है, ठीक है। अब सपोज मैंने ये डबल बॉन्ड हटा दिया यहाँ से, ठीक है, ये डबल बॉन्ड मैंने यहाँ से रिमूव कर दिया, मतलब इसका एक बॉन्ड यहाँ से मैंने हटा दिया और यहाँ पे मैंने एक एच एक्स ऐड करना है इसमें एल्कीन में, ठीक है, और इसका मैंने एक डबल बॉन्ड यहाँ से हटा दिया। तो देखो यहाँ से जब मैं ये बीच से डबल बॉन्ड हटाऊंगा तो कार्बन, दोनों कार्बन पे एक एक सीट खाली हो जाएगी। क्यों? कार्बन की वैलेंसी चार होती है, इसकी देखो एक दो तीन और चार, इसकी पूरी है अभी, और इसकी एक दो तीन चार, इसकी भी पूरी है। अब जब मेरे को इसमें एच एक्स ऐड करना है, हाइड्रोजन हैलाइड ऐड करना है, ठीक है, तो मैं इसके बीच वाले बॉन्ड को एक हटा दूंगा तो दोनों कार्बन पे एक एक सीट खाली हो गई। अब जब मैं इसमें एक एच एक्स ऐड करूँगा तो एक एच यहाँ आ जाएगा और एक एक्स यहाँ आ जाएगा, ठीक है। ये जो हमारा प्रोडक्ट बनेगा ये बनेगा मेरा एल्काइल हैलाइड, और जो प्रोसेस हुआ वो हुआ मेरा हाइड्रोहेलोजिनेशन, ठीक है। इस प्रोसेस को हम नाम क्या देंगे, हाइड्रोहेलोजिनेशन। फिर है मेरा एल्कीन में हम एच टू डाल रहे हैं, ठीक है, हाइड्रोजन डाल रहे हैं, तो वही करेंगे, एल्कीन का एक बॉन्ड हटा देंगे तो दोनों कार्बन पे एक एक सीट खाली हो जाएगी, फिर एक एच लगा देंगे, एक एच लगा देंगे, तो ये मेरा फॉर्म क्या होगा, एल्केन, और जो प्रोसेस का नाम है वो क्या है, हाइड्रोजिनेशन। फिर तीसरे में एल्कीन के अंदर हम एक्स टू डालेंगे, ठीक है, हैलोजन डालेंगे, हैलोजन की एडिशन करेंगे, तो एक बॉन्ड हटाया, दोनों पे एक एक सीट खाली, दो एक्स हैं तो एक एक्स यहाँ, एक एक्स यहाँ, तो ये देखो दो कार्बन पे अगल बगल दो हैलोजन है, ठीक है, तो ये मेरा बनेगा विसिनल डाईहेलाइड्स, और जो प्रोसेस हुआ वो हुआ मेरा हेलोजिनेशन, ठीक है, विसिनल डाईहेलाइड्स। अगर एक ही कार्बन पे दो हैलोजन होते हैं तो वो जेमिनल होता है, विसिनल दो हैलोजन पे, वो सॉरी दो कार्बन पे दो हैलोजन लगे हुए, ठीक है, तो ये है विसिनल डाईहेलाइड्स कंपाउंड्स, ठीक है। फिर आता है मेरा एल्कीन्स। एल्कीन्स का अगर देखो मैं यहाँ से ये, अब ये बॉन्ड हटाया मेरा, अब इसमें मैंने एच ओ एच डाल दिया, यानी कि एच टू ओ डाल दिया, ठीक है, तो एक एच तो मैंने यहाँ आ जाएगा और एक इसका ओ एच यहाँ आ जाएगा, तो जो मेरी फॉर्मेशन हुई ये हुई अल्कोहल्स की, और जो प्रोसेस हुआ वो हुआ मेरा हाइड्रेशन, ठीक है। अब बात करते हैं अपने टॉपिक की। ये समझ में आ गया ना एडिशन ऑफ एल्कीन्स। अब देखते हैं मार्कोनिकॉफ रूल। तो मार्कोनिकॉफ रूल क्या बोलता है बच्चों, जैसे कि मेरा यहाँ पे हाइड्रोजन हैलाइड है, ठीक है, एच एक्स है, जैसे एच सी एल हो गया, एच बी आर हो गया। तो क्या बोलता है कि जो मेरा हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन मेरा वहाँ जाएगा, ये हटने के बाद डबल बॉन्ड है यहाँ पे, डबल बॉन्ड का एक बॉन्ड ऊपर वाला हट जाएगा, तो ये सिंगल बॉन्ड बचेगा, तो अब दोनों कार्बन पे एक एक सीट खाली हो जाएगी, ठीक है। तो मार्कोनिकॉफ रूल क्या बोलता है कि हाइड्रोजन मेरा वहाँ पर जाएगा जहाँ पे हाइड्रोजन ज़्यादा होगा, ठीक है, और हैलोजन कहाँ जाएगा जहाँ पे हाइड्रोजन कम होंगे, जैसे कि C H three single bond C H single bond C H two. अब देखो मैंने इसका एक बॉन्ड हटा दिया, क्यों? क्योंकि मेरे को इसमें एच एक्स ऐड करना है। अब मैंने क्या बोला, मार्कोनिकॉफ रूल क्या बोलता है, जहाँ पे हाइड्रोजन ज़्यादा होगा हाइड्रोजन वहाँ जाएगा, तो इस कार्बन की एक वैलेंसी खाली है और यहाँ पे हाइड्रोजन दो हैं, इधर हाइड्रोजन एक है, तो हाइड्रोजन कहाँ पे जाएगा, जहाँ पे ज़्यादा है, तो ये हाइड्रोजन यहाँ आ जाएगा और एच एक्स जहाँ पे हाइड्रोजन कम है तो एक्स यहाँ आ जाएगा। तो ये बनता है मेरा सी एच थ्री, तीन एच है, सी एच थ्री और एच एक्स, ठीक है। ये है मेरा मेजर प्रोडक्ट। मेजर प्रोडक्ट मैंने बता दिया था। इंटरमीडिएट, कार्बन इंटरमीडिएट क्या है, priority three degree greater than two degree greater than one degree. अब जैसे यहाँ पे मेरे को एच सी एल ऐड करना है इसमें, तो कैसे करूँगा, C H three single bond C H, ठीक है, single bond C H two, H C L का एच कहाँ जाएगा, जहाँ पे हाइड्रोजन ज़्यादा है, तो एक इसके साथ एच जुड़ जाएगा, और सी एल कहाँ जाएगा, जहाँ पे हाइड्रोजन कम है, ये आ गया। अब मेरे को ये बनाना है तो कर दो, तो C H three C H two C H two C H single bond C H two, hydrogen जहाँ पे हाइड्रोजन ज़्यादा है वहाँ आएगा और बी आर, ठीक है, ऐसे करना है। नेक्स्ट हमारा है anti Markovnikov rule. Anti Markovnikov rule को हम खराश इफेक्ट भी बोलते हैं, ठीक है, खराश एक साइंटिस्ट का नाम है, ठीक है, इसे हम खराश इफेक्ट भी बोलते हैं। इसमें क्या होता है, हम अगर एच बी आर के साथ परऑक्साइड डालते हैं, ठीक है, ये हमारा एल्काइल ग्रुप है, इसमें हम हाइड्रोजन ब्रोमाइड के साथ अगर परऑक्साइड भी डालते हैं, ठीक है, परऑक्साइड भी डालते हैं, तो जो मेरा प्रोडक्ट बनता है वो मेरा बनता है ये, जो मेरा हेलोजन है वो वहाँ पे जाके अटैच होता है जहाँ पे हाइड्रोजन ज़्यादा है, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा था, ऊपर हाइड्रोजन वहाँ जा रहा था जहाँ पे हाइड्रोजन ज़्यादा है, लेकिन यहाँ पे हेलोजन वहाँ जाएगा जहाँ पे हाइड्रोजन ज़्यादा है, ठीक है। अब जैसे मैंने एच सी एल के साथ परऑक्साइड डाला तो जो मेरा प्रोडक्ट बनेगा वो क्या बनेगा, तो मेरा प्रोडक्ट बनेगा ये क्यों? जो मेरा एंटी मार्कोनिकॉफ रूल है वो सिर्फ एच बी आर और परऑक्साइड के साथ ही काम करता है, ठीक है। एच सी एल में चाहे हम यहाँ पे एच एफ ले लें, H B H C L ले लें, ठीक है, परऑक्साइड लेंगे साथ में, तो जो मेरा मार-, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल है वो काम नहीं करेगा, वो सिर्फ H B R, hydrogen bromide और परऑक्साइड के साथ ही काम करता है, ठीक है। तो इसमें क्या है, परऑक्साइड के साथ अगर हम एच बी आर लेंगे, ठीक है, तो जो मेरा हेलोजन है वो वहाँ जाके अटैच्ड होगा जहाँ पे हाइड्रोजन ज़्यादा होंगे, ठीक है, और हाइड्रोजन कहाँ होगा, जहाँ पे हाइड्रोजन कम होंगे, ठीक है। तो जो मेरा प्रोडक्ट बनेगा वो हमेशा वन ब्रोमो बनेगा एंटी मार्कोनिकॉफ रूल में। और मार्कोनिकॉफ रूल में हाइड्रोजन कहाँ जाएगा, जहाँ पे हाइड्रोजन ज़्यादा होंगे, और हेलोजन कहाँ जाएगा, जहाँ पे हाइड्रोजन कम होंगे, ठीक है। उसके बाद अब ये क्वेश्चन देखते हैं। देखो ये हमारी साइक्लोहेक्सीन है, इसमें मेरे को एच बी आर ऐड करना है। अब यहाँ पे एच बी आर है सिर्फ, परऑक्साइड नहीं। अगर परऑक्साइड होता तो मेरा हेलोजन कहाँ जाता, जहाँ पे हाइड्रोजन ज़्यादा है। अब ये सिर्फ एच बी आर है, परऑक्साइड नहीं है, तो मेरा प्रोडक्ट कैसा बनेगा, ये मेरा बनेगा, देखो यहाँ पे एक कार्बन है और यहाँ पे एक कार्बन है, तो इसके पास दो हाइड्रोजन है, इसके पास एक भी हाइड्रोजन नहीं है, क्योंकि इसकी चारों वैलेंसी सेटिस्फाइड है, ये डबल बॉन्ड और ये दो, तो चारों वैलेंसी सेटिस्फाइड है, ठीक है। इसके पास दो एच है, तो मेरा हाइड्रोजन कहाँ जाएगा, जहाँ पे एच ज़्यादा होंगे, ठीक है। तो ये आएगा मेरा सी एच थ्री और इसके साथ एक ब्रोमो अटैच्ड हो जाएगा, ये मेरा इसका प्रोडक्ट बनेगा। सपोज अगर यहाँ पे परऑक्साइड होता, अगर यहाँ पे परऑक्साइड होता तो डबल बॉन्ड हटता और ब्रोमो इसी के साथ अटैच हो जाता, ठीक है, और यहाँ पे एक और एच आ जाता। नेक्स्ट है मेरा एच आई, हाइड्रोजन आयोडाइड। इसमें जो मेरा प्रोडक्ट बनेगा वो कैसे बनेगा, ये देखो ये डबल बॉन्ड है, यहाँ पे एक कार्बन, यहाँ पे एक कार्बन, इस कार्बन की चारों वैलेंसी सेटिस्फाइड है। हाइड्रोजन किसके पास है ज़्यादा, इसके पास, तो हाइड्रोजन यहाँ जाके अटैच होगा और आयोडाइन यहाँ आ जाएगा, आयोडीन, ठीक है, ये, और एच इधर आ जाएगा इस वाले कार्बन पे। उन्होंने भी नहीं दिखाया तो हमने भी नहीं दिखाया, हमने डायरेक्ट आयोडीन अटैच कर दिया, ठीक है। Bond notification, bond line notification कर दी। फिर है मेरा addition reaction of hydrogen bromide to the unsymmetrical alkene follows. क्या फॉलो करता है, देखो हमने हाइड्रोजन ब्रोमाइड यानी कि एच बी आर मिलाया एल्कीन के अंदर, परऑक्साइड नहीं है यहाँ पे, सिर्फ एल्कीन के अंदर मिलाया। सपोज हमने H B R plus peroxide अगर हम एल्कीन के अंदर मिलाते तो हमारा कौन सा इफेक्ट था, खराश इफेक्ट या फिर एंटी मार्कोनिकॉफ रूल। लेकिन हमने सिर्फ हाइड्रोजन ब्रोमाइड मिलाया किसमें, एल्कीन में, तो जो हमारा प्रोसेस होता है वो कौन सा प्रोसेस होता है, मार्कोनिकॉफ रूल। कौन सा प्रोसेस होता है, मार्कोनिकॉफ रूल, ठीक है। नेक्स्ट What is Kharasch effect? Kharasch effect हमारा क्या होता है? डिहाइड्रोहेलोजिनेशन होता है, परऑक्साइड इफेक्ट होता है, मार्कोनिकॉफ रूल होता है, या एडिशन ऑफ हाइड्रोजन होता है। तो परऑक्साइड किसमें होता है? एंटी मार्कोनिकॉफ रूल, और एंटी मार्कोनिकॉफ रूल को हम खराश इफेक्ट भी बोलते हैं, तो इसलिए इसका आंसर क्या होगा? बी, परऑक्साइड इफेक्ट। फिर है मेरा addition of halogen. Addition of bromine in C C L four. बच्चों जो bromine in C C L four है ना, इसे हम क्या बोलते हैं? और इन्हें इसे हम ब्रोमीन वाटर भी बोलते हैं, ठीक है, इसे हम ब्रोमीन वाटर भी बोलते हैं, ठीक है। Addition of bromine in C C L four to an alkene resulting in discharge reddish brown colour. जब हम सी सी एल फोर को एल्कीन में मिलाते हैं, किसमें? एल्कीन में मिलाते हैं, तो जो हमारे प्रोडक्ट बनते हैं वो बनते हैं विसिनल डाइब्रोमाइड, और इनका जो कलर होता है ये कैसा होता है? कलरलेस होते हैं। कैसे होते हैं? कलरलेस, ट्रांसपेरेंट होते हैं, ठीक है। लेकिन जो ब्रोमीन वाटर है B R two C C L four, इसका कलर कैसा होता है? रेडिश ब्राउन, मतलब ईंट का जो कलर होता है ना, सेम एज इट इज़ वही होता है, ठीक है, रेडिश ब्राउन। ये मेरा एल्कीन है, इसमें मैंने बी आर टू मिलाया किसकी प्रेजेंस में? सी सी एल फोर की प्रेजेंस में। क्या है ये मेरा? टेट्राक्लोराइड, मैथ टेट्राक्लोराइड, ठीक है, टेट्राक्लोरोमीथेन, चार कार्बन है टेट्रा, ठीक है, क्लोरोमीथेन एक कार्बन है तो मीथेन, टेट्राक्लोरोमीथेन। तो मेरे यहाँ पे देखो एल्कीन थी, इसका डबल बॉन्ड हटाएंगे, एक एक सीट दोनों पे खाली हो जाएगी, तो C H two, C H two single bond है, इसके साथ हमने बी आर जोड़ दिया, तो चारों वैलेंसी सेटिस्फाइड। क्या प्रोडक्ट बने? विसिनल डाइब्रोमाइड, क्योंकि अगल बगल दोनों हैलोजन लगे हैं, ठीक है। अब इसका एक टेस्ट आता है हमारा, bromine C C L four test for unsaturation, ठीक है, ब्रोमीन वाटर टेस्ट भी बोलते हैं इसे। ये किस लिए होता है बच्चों? ये हमें एल्केन और एल्कीन में डिफरेंस करने के काम में आता है, ठीक है। सपोज एक गिलास में हमें एल्केन दे दिया और एक गिलास में हमें एल्कीन दे दिया, या फिर ऐसे समझो एक गिलास में, दोनों गिलास में पानी दिया हमें, ठीक है, दोनों गिलास में पानी दे दिया। अब फर्स्ट गिलास है जैसे ये है, इसमें हमें पानी दे दिया इस ट्यूब में, और इस ट्यूब में भी पानी है, ठीक है, पानी दे दिया। अब जब इस पानी के अंदर मैं क्या डाल रहा हूँ, ब्रोमीन सी सी एल फोर डाल रहा हूँ, यानी कि ब्रोमीन वाटर डाल रहा हूँ, तो इस पानी का रंग चेंज हो रहा है, ठीक है, इस पानी का रंग चेंज हो रहा है, और कैसा रंग आ रहा है? रेडिश रंग आ रहा है। कैसा रंग आ रहा है? रेडिश, ठीक है। और जब मैं इस पानी के अंदर ब्रोमीन वाटर डाल रहा हूँ तो ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है, कलरलेस है। तो पता कैसे लगेगा कौन एल्केन और कौन एल्कीन? तो बच्चों अगर उस सब्सटेंस का रंग चेंज हो रहा है ब्रोमीन वाटर डाल के, तो वो मेरा क्या होगा, एल्केन होगा। और अगर कलर लेस है सब्सटेंस मेरा ब्रोमीन वाटर डालने के बाद भी, ठीक है, हम ड्रॉप बाय ड्रॉप डाल रहे हैं ब्रोमीन वाटर, लेकिन उसका कलर चेंज ही नहीं हो रहा, तो वो क्या है मेरा एल्कीन है। तो ऐसे पता लगाते हैं कि कौन एल्केन और कौन एल्कीन। नेक्स्ट है मेरा एलाइलिक हेलोजिनेशन। तो बच्चों हमें पता है कि एलाइलिक हेलाइड कौन से होते थे, डबल बॉन्ड वाले कार्बन के बगल वाले कार्बन पे हेलोजन लगा होना हमारा एलाइलिक हेलाइड होता था। तो हम यहाँ पे एलाइलिक हेलोजिनेशन करेंगे, मतलब हेलोजन ऐड करेंगे। तो ये देखो ये मेरा क्या है, एल्कीन है, ठीक है, एल्कीन है। अब एलाइलिक हेलोजिनेशन है मतलब डबल बॉन्ड को तो छेड़ना ही नहीं, डबल बॉन्ड के बगल वाले कार्बन का रायता फैलाना है यहाँ पे, डबल बॉन्ड के बगल वाले कार्बन पे हेलोजन लगाना है। अब देखो जैसे मेरे को ये जो है ना ये रिएजेंट्स, ये याद करने पड़ेंगे रिएजेंट्स, क्योंकि एग्जामिनर क्या करेगा, ये एल्कीन दे देगा और ये रिएजेंट दे देगा और पूछेगा कि प्रोडक्ट क्या है, तो हमें ये रिएजेंट्स से पता चलेगा कि प्रोडक्ट क्या बनेगा। जैसे एलाइलिक हेलोजिनेशन है, हमें पता है कि एलाइलिक हेलोजिनेशन में C L two in the presence of heat और एच न्यू की प्रेजेंस में हमारा ये प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। ऐसे करना है याद, ठीक है। तो इन रिएजेंट्स को याद रखना है। और एल्कीन तो वो कितनी भी बड़ी दे सकता है और कितनी छोटी दे सकता है, ठीक है। तो जैसे कि मेरा पहला है C L two in the presence of H nu और इसे हीट करेंगे तो जो हमारा प्रोडक्ट बनेगा वो क्या बनेगा, C L C H two single bond, ये सिंगल बॉन्ड है, सी एच और डबल बॉन्ड सी एच टू। देखो डबल बॉन्ड वाला कार्बन है ये, ये डबल बॉन्ड है, ये डबल बॉन्ड वाला कार्बन है, इसके बगल वाले कार्बन पे हेलोजन लगा है, तो ये मेरा क्या हो गया, एलाइलिक हेलोजिनेशन, ठीक है, हेलोजन लगा है। उसी तरह से S O two C L two को हीट करेंगे इन दी प्रेजेंस, है ना, ये देखो एल्कीन है, इसे S O two C L two को जब हमने हीट किया डाल के इसमें एल्कीन में, तो मेरा क्या हुआ, डबल बॉन्ड के बगल वाले कार्बन पे हेलोजन लग जाएगा, ठीक है, ये होगा। मतलब हमें क्या करना है, डबल बॉन्ड के बगल वाले कार्बन पे ही हेलोजन लगाना है एलाइलिक हेलोजिनेशन में, डबल बॉन्ड को छेड़ना ही नहीं। मार्कोनिकॉफ रूल में क्या हो रहा था और एंटी मार्कोनिकॉफ में क्या हो रहा था, हम डबल बॉन्ड को ही छेड़ रहे थे, ठीक है, डबल बॉन्ड को टारगेट कर रहे थे। इसमें क्या होगा, डबल बॉन्ड को ना छेड़ के डबल बॉन्ड के बगल वाले कार्बन को छेड़ना है, ठीक है। बी आर टू हीट करेंगे in the presence of H nu, तो देखो डबल बॉन्ड के बगल वाले कार्बन में ब्रोमीन लग गया, ठीक है, one bromo prop one ene, ठीक है, one bromo sorry three bromo prop one ene, क्योंकि डबल बॉन्ड की प्रायोरिटी हेलोजन से ज़्यादा होती है, ठीक है। ऐसे नंबरिंग स्टार्ट होगी, तो थ्री ब्रोमो तीन कार्बन प्रॉप, ठीक है, वन पे डबल बॉन्ड है तो वन ईन। यह है मेरा N B S. N B S की फुल फॉर्म होती है बच्चों एन ब्रोमो सक्सीनामाइड, Succinimide, N bromo succinimide, ठीक है। ये क्या करता है, ये भी सेम वही काम करता है। सी एच टू, देखो डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड के बगल वाले कार्बन पे इसने ब्रोमाइड लगा दिया, एन ब्रोमो सक्सीनामाइड, इसका ये काम होता है, ठीक है। तो एलाइलिक हेलोजिनेशन समझ में आ गया, डबल बॉन्ड के बगल वाले कार्बन पे हेलोजन लगाना है, ठीक है। वो चारों रिएजेंट्स याद करने हैं, कौन कौन से, C L two in the presence of H nu और हीट का साइन लगाना है, फिर उसके बाद B R two in the presence of H nu और हीट का साइन लगाना है, उसके बाद S O C L two को हीट करना है, S O two C L two, ठीक है। और क्या था मेरा N B S, N bromo succinimide. अब आता है मेरा preparation of alkyl halides from other alkyl halides. अब हम एल्काइल हैलाइड से ही एल्काइल हैलाइड बनाएंगे, ठीक है। तो मेरे पास दो मेथड्स हैं, इन्हें हम हेलोजन एक्सचेंज मेथड्स बोलते हैं। पहला है फ्रिंकलस्टीन और दूसरा है स्वार्ट्स। फ्रिंकलस्टीन में क्या है, फ्रिंकलस्टीन एक साइंटिस्ट थे, ठीक है। उन्होंने एल्काइल हैलाइड में सोडियम आयोडाइड डाला, ठीक है, सोडियम आयोडाइड डाला। यहाँ पे X जो है मेरा, ये X, इसमें हम Cl ले सकते हैं और ब्रोमीन ले सकते हैं, ठीक है। तो उन्होंने बोला अगर हम एल्क्लो एल्काइल क्लोराइड या फिर एल्काइल ब्रोमाइड में सोडियम आयोडाइड डालेंगे तो जो हमारा प्रोडक्ट बनेगा वो क्या बनेगा, एल्काइल आयोडाइड बनेगा, और जो मेरा सोडियम हैलाइड है वो बाहर निकल जाएगा, ठीक है। जैसे कि ये दूसरा है मेरा Swarts reaction, C H three B R, इसमें हम ए जी एफ डालते हैं, ठीक है, ए जी एफ डालते हैं तो मेरा क्या बनता है यहाँ पे सी एच थ्री एफ, ठीक है, और क्या बाहर निकलता है, ए जी बी आर बाहर निकलता है, ठीक है। इसके चार रिएजेंट्स हैं स्वार्ट्स रिएक्शन के, इन्हें याद करने की ट्रिक क्या है, ए जी एच जी को सब याद कर लो, ए जी एच जी को एस बी सब याद कर लो, ठीक है। ये रिएजेंट्स को याद करने की ट्रिक है, A G F, H G two F two, C O F two और एस बी एफ टू, ठीक है। कोई भी डालेंगे तो जो हमारा प्रोडक्ट बनेगा क्या बनेगा, वो सी एच थ्री एफ ही बनेगा। अब करते हैं क्वेश्चंस। तो पहला है देखो एल्कीन है, एल्कीन में हमने क्या डाला है, C L two in the presence of H nu, यानी कि एलाइलिक हेलोजिनेशन हो रहा है। तो एलाइलिक हेलोजिनेशन क्या है, डबल बॉन्ड के बगल वाले कार्बन पे हेलोजन लगेगा, यानी कि मेरा जो प्रोडक्ट बनेगा वो क्या बनेगा, ये बनेगा, डबल बॉन्ड वाला कार्बन के बगल वाले कार्बन पे हेलोजन लग गया। फिर है मेरा एन ब्रोमोसक्सिनामाइड, यहाँ पे क्या है, एलाइलिक हेलोजिनेशन है, तो प्रोडक्ट बना दो C H three C H C H three C H two C H double bond C H two. अब देखो ये डबल बॉन्ड वाला कार्बन है, इसके बगल वाले कार्बन पे हेलोजन लगेगा, यानी कि यहाँ पे हेलोजन लगेगा। तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, इसका एक एच रिमूव करना पड़ेगा। तो इस पर कितने एच बचेंगे, एक ही एच बचेगा, तो एक एच हटा दो यहाँ से। अब यहाँ पे क्या लगेगा मेरा, सी एल लग जाएगा, सॉरी बी आर लगेगा, क्योंकि क्या है एन ब्रोमो सक्सीनामाइड, तो बी आर. फिर C H three C H double bond C H C H three, इसमें हमने क्या डाला, बी आर two in the presence of H nu. ठीक है, तो प्रोडक्ट कैसा बनेगा, C H three C H double bond C H C H two. अब देखो चाहे हम हैलोजन यहाँ लगाएं या, या यहाँ लगाएं, बात एक ही है, ठीक है, क्योंकि हमें लगाना है डबल बॉन्ड के बगल वाले कार्बन पे हैलोजन, तो यहाँ लगाओ या यहाँ लगाओ बात एक ही है, नंबरिंग वहीं से स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, तो ये लगा दिया मैंने बी आर। नेक्स्ट है मेरा S O two C L two, ये मेरा प्रोडक्ट है, इसे हमने S O two C L two के साथ हीट कराना है तो मेरा एलाइलिक हेलोजनेशन होगा, तो कर दो C H three C C H three C H three C H two C H two और C H double bond C H two. Double bond है, डबल बॉन्ड के बगल वाले कार्बन पे हैलोजन लगेगा, तो इसका एक एच ख़त्म करेंगे और सी एल ऐड कर देंगे, ये इसका बाय प्रोडक्ट बन जाएगा। नेक्स्ट है मेरा एच बी आर परऑक्साइड, यानी कि मेरा anti Markovnikov rule. Anti Markovnikov rule में क्या था, हैलोजन कहाँ जाएगा, जहाँ पे हाइड्रोजन ज़्यादा होंगे। ठीक है, तो करेंगे C H three C H C H three C H C H three C H two C H two C H two B R. ठीक है, तो ये था आज का लेक्चर। ठीक है, अब इससे नेक्स्ट लेक्चर में हम इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करेंगे और केमिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहें। All the very best.